हेलो बच्चों, कैसे हो सब लोग? पढ़ाई कैसी चल रही है? होपफुली अच्छी चल रही होगी। तो आज हम आए हैं केमिस्ट्री का नया टॉपिक लेकर, Chemical bonding का लेक्चर नंबर टू, जो कि है Lewis Dot structure के ऊपर। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि आयनिक बॉन्ड्स क्या होते हैं, ठीक है, फजान्स रूल पढ़ा था आपने कि आयनिक बॉन्ड में कितना कोवेलेंट करेक्टर होता है। तो मतलब आयनिक बॉन्ड्स के बारे में हमने ज़्यादातर बात करी थी। आज हम बात स्टार्ट करते हैं कोवेलेंट बॉन्ड की। कोवेलेंट बॉन्ड क्या होते हैं सबको पता है, थोड़ी सी इंट्रोडक्शन दूंगा, उसके बाद कोवेलेंट बॉन्ड का स्ट्रक्चर कैसे बनता है, जो कि आप लोगों ने नाइन्थ टेंथ में पढ़ रखा था। स्ट्रक्चर बनाते थे जिसको आप इलेक्ट्रॉनिक डॉट स्ट्रक्चर बोलते थे, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बोलते थे, उसी को Lewis Dot structure कहा जाता है। वो कैसे बनता है, है ना, कभी डबल बॉन्ड आएगा, कभी ट्रिपल बॉन्ड आएगा, ये बड़ी कंफ्यूजन रहती है लोगों को स्ट्रक्चर बनाने में। तो आज हम उसकी बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं स्टार्ट आज का टॉपिक, लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं बेसिक सी, कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है। कोवेलेंट बॉन्ड सबको पता है, आयनिक बॉन्ड में कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाता है, कोवेलेंट बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर नहीं होता, सिर्फ शेयरिंग होती है। जैसे हमने देखा एच और एच में एक बॉन्ड बनता है, ऐसे ये कोवेलेंट बॉन्ड है। कैसे बनता है? ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको शेयर दे देता है, ये इसका इलेक्ट्रॉन इससे ले लेता है, तो इनका ऐसे बॉन्ड बन जाता है, ठीक है। एच टू ओ का बॉन्ड कैसे बनता है याद होगा, एक ओ होता है, उसके दोनों साइड में एच होते हैं, इसके पास एक, इसके पास है, इसके पास, इसके पास होते हैं छः, तो ये एक इसको देगा, एक इसको देगा और ये दोनों इसके ले लेगा। याद होगा यार, ये छोटी छोटी क्लासेस में बना रखा होगा, बिल्कुल बेसिक सी बात है। इसी को बोलते हैं Lewis Dot structure. आपने बिल्कुल छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, जितना आसान था उतना आसान नहीं है। अब कभी कभी आपने देखा डबल बॉन्ड लग जाता है, जैसे यार ये बनाओ, मैं बोलता हूँ इसका बनाओ, क्या ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन होता है एन थ्री, नाइट्रोजन होता है sorry N two, N two, N two कैसे बनता है? एन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कितने होते हैं ऑक्सीजन से पहले सात, यानी कि पाँच, तो पाँच होते हैं, एक दो तीन इसके पास, दो चार पाँच, दो तीन इसके पास, दो चार पाँच, ऐसे तो होता है। तो ये क्या करेगा, इसके तीन उठाएगा, तीन पाँच आठ, और ये तीन उठाएगा आठ, तो ये ऐसे बन जाएगा। याद होगा? नहीं, ये ऐसे थोड़ी बनता है, ये ऐसे बनता है, याद हो। अब कैसे पता चला तीन बॉन्ड आएंगे यार? ओ टू में कैसे पता चला कि दो बॉन्ड आएंगे? ओ टू का स्ट्रक्चर होता है ऐसा, ये ऐसे होता है, और ये सारे इसके उठा लेता है, और इसका बॉन्ड ऐसा नहीं होता, ये होता है ऐसा। अब ये डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कैसे बनते हैं, ये कैसे बने स्ट्रक्चर में, ऐसे कैसे पता चला, रट्टा थोड़ी मारोगे यार। तो वो Lewis Dot structure के कुछ रूल्स हैं, उसको आज सीखेंगे कैसे बनते हैं, उसके बारे में बात करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए करते हैं स्टार्ट Lewis Dot structure. बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मज़ा आएगा आपको भी करने में।
तो, तो सबसे पहले क्या करते हैं कि क्या रूल है, क्या करना है, ऑक्टेट कंप्लीट करना। देखो हमें, हमें क्या करना है, ऑक्टेट कंप्लीट करना। ये तो सबको पता है। बॉन्ड क्यों बनाएंगे, ये दोनों एटम्स अपना अपना ऑक्टेट कंप्लीट करेंगे। क्लियर है? तो रूल्स, अच्छा इसके लिए रूल्स क्या हैं Lewis Dot structure के लिए, Lewis Dot structure LDS के लिए रूल्स क्या, देखो ये तो सबको पता है कि कोवेलेंट बॉन्ड अपना ऑक्टेट बनाएगा, ठीक है, पक्का, मतलब कोवेलेंट बॉन्ड होगा, सब जितने भी एटम्स होंगे सब अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। ओके, ये तो सबको पता है, ये तो रूल है ही यार। अब सेकंड नंबर का रूल ये कहता है कि जो सेंट्रल एटम होगा, जो सेंट्रल एटम होगा, सेंट्रल एटम कैन हैव, लिखो, can have, can have more than eight electrons, more than eight electrons, और it can, it can avoid octet rule. Avoid octet rule का मतलब क्या है कि इसके पास आठ तो होने ही चाहिए, आठ से ज़्यादा हो सकते हैं कोई बात नहीं, आठ से कम नहीं होने चाहिए। ऑक्टेट रूल का मतलब आठ ही होना चाहिए, बट ये आठ से ज़्यादा कर सकता है, अवॉइड का मतलब कम नहीं कर सकता यार। इसको बात याद है, कभी बोलोगे आपने बोला था कि अवॉइड कर सकता है, इसके तो छः होने दो, कोई दिक्कत नहीं, आठ से कम तो किसी हालत में नहीं होना चाहिए। हाँ आठ से ज़्यादा हो जाएंगे तो कोई गड़बड़ नहीं है, कोई भी गड़बड़ नहीं है, याद रखना इसको। तीसरी बात यानी तीसरा रूल, अब ये सेंट्रल एटम बनेगा कौन, अब ये सेंट्रल एटम बनेगा कौन। जैसे मैं बोलूं अरे सिंपल सिंपल थे ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो उसमें तो कोई भी लेना देना नहीं यार, इसको इनमें किसी को सेंट्रल एटम कौन है, कोई भी सेंट्रल एटम नहीं है। सेंट्रल एटम बनेगा जैसे इसमें देखो सी एच फोर में, अब इस, इसका स्ट्रक्चर आपको याद होगा ऐसा होता है, इसका स्ट्रक्चर ऐसा क्यों नहीं होता, एच सी और एच, ऐसा क्यों नहीं बनाया हमने, हमें कैसे पता चला कार्बन ही सेंटर में आएगा, तो इसके लिए रूल है, ठीक है। तो सेंट्रल एटम कौन होगा, सेंट्रल एटम कौन होगा, कौन होगा, उसके लिए आपने याद रखना कि या तो वो लीस्ट नंबर में हो, लीस्ट नंबर में हो, सबसे कम हो उस फॉर्मूला में, सी एच फोर में सबसे कम कौन है, कार्बन है सबसे कम, हाइड्रोजन चार है, सबसे कम कार्बन है, तो वो आएगा सेंट्रल एटम पे। दूसरी बात, या उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो, या उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो पक्का, या आप देखोगे अगर ये भी नहीं होता, उसका साइज सबसे बड़ा हो, एटॉमिक साइज, उसका साइज बड़ा हो, एटॉमिक साइज, उस एटम का साइज बाकियों के कंपैरेटिवली उस फॉर्मूला में सबसे बड़ा हो, पक्का। अगली बात करते हैं, या या उसका एटॉमिक नंबर सबसे बड़ा हो, हाईएस्ट एटॉमिक नंबर हो उसका, हाईएस्ट एटॉमिक नंबर। तो ये रूल में आप ध्यान रखोगे। सबसे कम देख लो, कभी बार कम से कम दो होंगे तो बाकी चीज़ों का ध्यान रखोगे, ठीक है। एक ही सबसे कम हुआ तो उस उठा के उसको सेंट्रल एटम में रख देना, पक्की बात है, कोई दिक्कत, ठीक है। एक और बात यहाँ पर पॉइंट डाल के नोट करें कि जो हाइड्रोजन और फ्लोरीन होता है, हाइड्रोजन और फ्लोरीन ये कभी भी सेंट्रल एटम नहीं बन सकते, can never be central atom, याद रखना। कभी भी दुनिया में कुछ हो जाए, तूफान आंधी आ जाए, कोई प्यासा मरे एटम, उसको इलेक्ट्रॉन मिले ना मिले, कुछ हो जाए, ये कभी नहीं बनेंगे यार, ये सेंट्रल एटम नहीं बनेंगे, ये हमेशा कॉर्नर एटम्स बनेंगे। अरे यार ये इसको सेंट्रल एटम बोलते हैं और जो साइडों में लगेंगे उनको कॉर्नर एटम्स बोला जाता है। ये दो तो बेचारे कभी भी सेंट्रल एटम नहीं बन सकते, ये हमेशा क्या बनेंगे, कॉर्नर एटम्स ही बनेंगे, ठीक है, पक्का। चलें अगला रूल, चले ना, अरे चलो चलें मितवा, चले, ठीक है। तो अगला रूल पता नहीं कौन सा पॉइंट है, फोर्थ लिख देते हैं हम। तो क्या करना है, corner atoms, corner atoms octet should be completed. Corner atoms का ऑक्टेट कंप्लीट करो पहले, इसके बाद क्या करना, कॉर्नर एटम्स को आठ आठ इलेक्ट्रॉन दे दो, स्ट्रक्चर बनाओ, एक एक बॉन्ड हम करेंगे एग्जांपल, अभी सिर्फ लिखते रहो, अभी सिर्फ लिखते रहो। कॉर्नर एटम्स का कंप्लीट कर दो, क्या कर दो कंप्लीट, ऑक्टेट कंप्लीट कर दो, ठीक है। फिर वही बात, सेंट्रल एटम के पास can have more than eight electrons आ सकते हैं, इसको पूरा करते करते अगर इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन आए, इसको दे दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। एक दिक्कत वाली बात यह है कि जो भी सेंट्रल एटम होगा, central atom tries, tries to attain, attain maximum covalency, maximum covalency. Covalency समझते हो ना क्या होती है, कोवेलेंसी क्या होती है समझते हो? समझो, नहीं समझते अगर। अरे यार देखो, कार्बन के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार, तो ये चार के चार ही बॉन्ड बनाएगा। जैसे कार्बन का चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन पड़े तो चार के चार ही बॉन्ड बनाएगा। ये कभी भी ऐसा नहीं होता कि तीन के साथ बॉन्ड बनाए, हो जाएगा, मतलब ये चार बॉन्ड बना सकता, मतलब मेरा ये चार बॉन्ड बना सकता है ये। मान लो तीन बना दिए इसने कभी यार, मान लो कभी इसने तीन बना दिए, बट मान लो, पर ये मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकता है, ये इसकी मैक्सिमम कोवेलेंसी है, चार बॉन्ड बना दे। ऐसे क्लोरीन को देखो, क्लोरीन के पास सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये क्या करता है, ये एक बॉन्ड भी बना सकता है, ये तीन भी बना सकता है, ये पांच भी बना सकता है, ये सात भी। ये इसकी कोवेलेंसी है। ये कभी कभी एक बनाता है, कभी कभी तीन बनाता है, कभी कभी पांच बनाता है, कभी कभी सात बनाता है बॉन्ड, याद होगा। बाकी लोन पेयर पड़े रहेंगे अगर कम बनाएगा तो। इसकी मैक्सिमम कोवेलेंसी सात है, इसकी मैक्सिमम कोवेलेंसी सात है, याद रख लो। जैसे जैसे यार नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बट इसकी कोवेलेंसी होती है तीन या चार। ये जो बॉन्ड बनाएगा नाइट्रोजन के पास पांच पड़े हैं, एक दो तीन चार पांच, ये बॉन्ड बनाएगा तो इन चारों के साथ बनाएगा, इसके साथ कभी नहीं बनाएगा, पांचवा इसका लोन पेयर रहेगा हमेशा, या तीन के साथ बनाएगा तो दो लोन पेयर रहेंगे। तो ये इसकी कोवेलेंसी है, तीन बॉन्ड बनाएगा या चार बॉन्ड बनाएगा, मैक्सिमम चार। तो अगर ये नाइट्रोजन कभी सेंटर में आया, सेंट्रल एटम बना, तो ये ट्राई करेगा कि चार बॉन्ड बनाए, तीन ना बनाए। साइडों में हो तो कोई बात नहीं, तीन बना देगा। अगर सेंट्रल एटम बना तो ये अपनी मैक्सिमम कोवेलेंसी अचीव करने की कोशिश करेगा, उस चक्कर में इनके इनका ऑक्टेट बढ़ जाएगा, आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। इसको हम देखेंगे अभी आगे, अभी इसको समझो। फिर गिर गई कैप, ठीक है, चलें आगे। ओके, जैसे यार फॉस्फोरस की कोवेलेंसी बताओ मुझे। फॉस्फोरस के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसकी कोवेलेंसी भी तीन और चार ही होती है, मैक्सिमम कोवेलेंसी है इसकी चार। ओके, चले रब कर दूं, लिख लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। मुझे पता है आपको लिखने में बड़ी ज़्यादा दिक्कत है, ट्राई करें कि कॉपी और पेन लेकर बैठें, अपने नोट्स खुद बनाएं। स्क्रीनशॉट ले लोगे, कल को फ़ोन फुल हो जाएगा तो आप सबसे पहले इन्हीं स्क्रीनशॉट्स को डिलीट मारोगे, और जब पेपर आएंगे तो आपको ये स्क्रीनशॉट्स नहीं मिलेंगे। तो ट्राई करें, एक नोटबुक लगाएं, उसमें नोट्स बनाते रहें। I know आप लोग स्कूल्स में कहीं ट्यूशन पे नोट्स बना रहे होंगे, बट अपने हाथ के नोट्स बनाए हुए आपको ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। तो छोटा सा काम लगेगा, एक कॉपी लगाइए और इसके नोट्स बनाते रहें, ठीक है। चलें आगे, ठीक है जी। उसके बाद आएगा कि अगर किसी के ऊपर, रूल नंबर पता नहीं कौन सा, अगर किसी एटम के ऊपर, if any atom has positive charge, positive, तो that atom, that atom will be central atom. अगर किसी एटम के पास पॉजिटिव चार्ज होगा तो वो सेंट्रल एटम बनेगा। अगला rule, if any atom has a negative charge, अगर किसी एटम के पास नेगेटिव चार्ज हुआ, जैसे यार मैं बात करूं एच थ्री ओ प्लस, H three O plus, O plus किसके पास चार्ज है? पॉजिटिव ओ के पास, तो ओ सेंट्रल एटम बनेगा, एच कॉर्नर एटम। अगर किसी का नेगेटिव चार्ज है तो वो एटम बनेगा कॉर्नर एटम, कॉर्नर एटम। अब ये सी ए और ये भी सी ए बनता है, बट वो सेंट्रल एटम है, ये कॉर्नर एटम है। लिख लो यार, सेंट्रल एटम है ये, सेंट्रल एटम, और ये कॉर्नर एटम है। जैसे, जैसे N O three minus two, अब ओ के ऊपर माइनस चार्ज है तो ये कॉर्नर बनेगा, अब ये सेंट्रल एटम नहीं बन सकता। हाँ ये कभी बन सकता है किसी और फॉर्मूला में, बट यहाँ नहीं बनेगा, ठीक है, यहाँ पर ये कॉर्नर एटम बनेगा, ठीक है जी। मार्कर ने इंक पी ली है, अब हम तुम्हारा खून पिएंगे, ठीक है, मतलब तुम्हें पढ़ाएंगे। ओके, तो ये समझ में आया? ओके, तो अभी तक इतना ठीक है। इसके बाद लिखो फॉर्मूला। फॉर्मूला होता है क्यू। क्यू क्या होगा? Total number of valence electrons, जो total number of all atoms, सारे एटम्स के वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को ऐड कर देंगे। जैसे मान लो यार एच टू ओ ओ है एक फॉर्मूला, तो इसमें कितने एटम हुए? एक हाइड्रोजन का, एक ऑक्सीजन का, हाइड्रोजन के दो, ऑक्सीजन का वन। ऑक्सीजन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? छः। अब ये मत बोलना याद नहीं है, इसको याद करो, ठीक है, पक्का इसको याद करो, छः इलेक्ट्रॉन्स। इसके हाइड्रोजन के पास कितने होते हैं? वन। तो कितने एटम है? दो। तो वन इंटू टू, एक के, एक के पास एक, तो दोनों के पास दो, प्लस छः, तो कितने हुए? आठ। तो टोटल नंबर कितने हुए? आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, total number of electrons of all atoms. इसमें अगर नेगेटिव चार्ज है तो प्लस कर दो, जितना भी नेगेटिव चार्ज होगा। अगर कोई पॉजिटिव चार्ज है तो उसको माइनस कर दो, जितना भी पॉजिटिव चार्ज होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, अभी क्वेश्चंस करेंगे तो समझ में आएगा। जैसे मैं बात करता हूँ एच थ्री ओ प्लस की, वही एच थ्री ओ प्लस के बाद देखो atom total number of valence electron, तो इसके पास एक है, कितने? तीन, प्लस ऑक्सीजन के पास कितने होते हैं? छः। अब इसका पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज क्या होगा? माइनस होगा, तो माइनस कर दो वन, वन का पॉजिटिव चार्ज है तो तीन प्लस छः नौ, इसके पास कितना हुआ? क्यू की वैल्यू आई आठ। क्लियर है? चलें आगे, पक्का। अब हम निकाल लेंगे, चलो यहीं लिख देते हैं। अब हम निकाल लेंगे bond paired electrons, bond paired electrons. इसको कैसे निकालते हैं? इसको निकालते हैं two into number of bonds. घबराओ मत, एग्जाम्पल करेंगे तो क्लियर होता रहेगा। फिर निकाल लेंगे lone pair electrons. Lone, lone मतलब अलोन, अकेला बेचारा इलेक्ट्रॉन डिप्रेशन का मारा। इसको कैसे निकालोगे? जितने टोटल इलेक्ट्रॉन्स है उसमें से बॉन्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन माइनस कर दो, कितने टोटल थे, कितनों ने बॉन्ड बनाया, माइनस कर देंगे तो बचेंगे अकेले डिप्रेस्ड इलेक्ट्रॉन जो किसी के साथ नहीं मिलते जुलते, ठीक है, इनको बोलते हैं लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन दो काम आते हैं, एक तो या तो ये अकेले पड़े रहेंगे बेचारे, अलोन पड़े रहेंगे, अलोन रोते रहेंगे, या ये क्या करेंगे, किसी को डबल, डबल या ट्रिपल बॉन्ड जो बनता है, डबल या ट्रिपल बॉन्ड बनता है जो, उसमें काम आ जाएंगे। ये था ना, हमने पढ़ा था एन एन में ट्रिपल बॉन्ड बनता था, तो वो लोन पेयर बनाएंगे। ऐसा काम कौन करेगा? Lone pair. ठीक है जी, इतना सारा कुछ पढ़ने के बाद, इतना कुछ लिखने के बाद हम अब हम एट दी एंड पे आते हैं क्वेश्चंस पे, जो तुम्हें ज़्यादा समझ में आएंगे और इंटरेस्टिंग भी लगेंगे। अभी के लिए इतना ही, लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब सिर्फ फॉर्मूले लिखेंगे, Lewis Dot structure बनाएंगे। किताबों के अंदर दुनिया भर के बना रखे हैं, वो देखकर नहीं समझ में आए होंगे। अब आपको सब ये टॉपिक समझ आ जाएगा। अगर अभी भी नहीं समझ आया तो किताब बंद कर देना, थोड़ी देर सो जाना, उसके बाद समझना। ठीक है, इसका मतलब आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा। चलिए आते हैं हम टॉपिक पे। तो हम आसान से स्टार्ट करते हैं, वही बात एच टू। एच टू का कैसे बनता है Lewis Dot structure? बिल्कुल सिंपल सी बात है। इसका क्यू निकालें, क्यू, क्यू निकालें, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे निकालेंगे, इसके वैलेंस कैसे बनेगा, ये एच और एच दो एलिमेंट्स, दो एटम बनते हैं, तो इसके पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, एक है, कितने ये दो, टोटल दो, यानी एक प्लस एक दो, यानी कितने हुए टू। ठीक है जी, अब जितने हुए इतने दो एटम इनको बना लो और इनके बीच में एक बॉन्ड बना दो, इनके बीच में एक बॉन्ड बना दो, पता नहीं दो बनेंगे तीन बनेंगे, हमें पता है एक बनेगा, अभी हम एक बना देंगे। ठीक है, फिर हम निकाल लेंगे bond paired electron. Bond pair, bond paired electron क्या करते हैं, टू को जितने बॉन्ड हैं उतनों से डिवाइड कर देते, मल्टीप्लाई कर देते नंबर ऑफ बॉन्ड्स। देखो इसमें कितना बॉन्ड है, वन, तो यानी कि एक इलेक्ट्रॉन इधर होगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर होगा, इन दो इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्ड बना रखा, तो बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स बंधे हुए हैं, बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स बंधे हुए हैं, एक और दो, या इससे देखो नंबर ऑफ बॉन्ड, बॉन्ड कितना, एक बॉन्ड, उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आया दो, तो बॉन्ड पेड इलेक्ट्रॉन कितने हुए दो। देखो एक ये एक ये, दो इलेक्ट्रॉन्स ने एक बॉन्ड बना रखा है, तो दो इलेक्ट्रॉन्स एक बॉन्ड में बंधे हुए हैं। ज्यादा बॉन्ड होते तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होते। ठीक है, जितने बॉन्ड है काउंट करो, उसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि एक बॉन्ड में टू होते हैं यार। तेज तो नहीं बोल रहा ना, ठीक है, बोल रहा हूँ, तेज बोल रहा हूँ, चलो धीरे बोलते हैं, ओके। अब बात करेंगे लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स की। लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स क्या है, क्यू में से बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स माइनस कर देंगे, टू में से टू माइनस करेंगे तो बचेगा अंडा जीरो, तो यानी कि कोई भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगा इसके पास। ठीक है, बस ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये बने, लोन पेयर होता तो शो कर देते कि ऐसा है, है ही नहीं इसके पास तो यार, यार एक तो इलेक्ट्रॉन होता है इसके पास बेचारे के पास। तो ये क्या करता है, एक किसी और से मांग लेता है कि यार मैं गरीब हूँ, मेरे पास एक है, मुझे एक तो दे दो, तो अपना बॉन्ड मेरा काम चल जाएगा, दे देता है इसको कोई ना कोई, एक तो ले ले, एक तो कम है ना। आप किसी से मांगोगे यार सौ रुपये दे दो मेरे को, तो सौ रुपये तो ज़्यादातर लोग दे देंगे कि चल कोई बात नहीं। आप किसी से मांगोगे यार मेरे को दस हज़ार रुपये चाहिए, कोई नहीं देगा, तो एक इलेक्ट्रॉन दे देगा इसको कोई ना कोई, खुद ही से ले लेता है ये। ठीक, ओके, चलो चलते हैं आगे।
आगे चलें, ठीक है, आगे चलते हैं, थोड़ा सा चेंज करते रहते हैं, समझ में आता रहेगा। डबल पेयर ट्रिपल पेयर सब समझेंगे, Formal charge सबकी बात करेंगे, अभी बेसिक्स बातें कर रहे हैं। शायद कई बच्चों को आता हुआ तो वीडियो को थोड़ा तेज करके देख लें, ठीक है, जहाँ पर दिक्कत होगी वहाँ समझ लेना। जैसे अभी हम बात करता हूँ अगले example O two, O two, O two मतलब ऑक्सीजन गैस। इसका क्या बनता है, दो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स होंगे, ऐसे एटम्स होंगे। तो क्यू निकालो इसका, क्यू कैसे निकालोगे, छः एक के पास होते हैं, दो के पास कितने हुए बारह, दो के पास कितने हुए बारह। इनके बीच में एक बॉन्ड बना दो, एक बनाना तुमने यार, अभी दो हो तीन हो हमें कुछ नहीं लेना, हम पहले एक बनाएंगे जितने एलिमेंट्स ले लेंगे। तो बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे कितना, two into number of bonds, number of bonds कितना आएगा, टू इंटू वन टू। कितने इलेक्ट्रॉन बंधे हुए बॉन्ड में, एक और दो, दो, और ऐसे भी दो ही आया। फिर निकाल लो lone pair electron, lone pair electron मतलब Q minus bond pair electron कितना होगा, टेन। समझ आया इतना? टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाल लो यार, कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, छः इसके पास, छः इसके पास, बारह, या एक इंटू दो कर दोगे बारह हो गए। बॉन्ड में कितने बंदे हुए, एक बॉन्ड बनाओ देखो उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, या देख लो एक और दो, दो बंदे हुए हैं। फिर लोन पेयर के लिए क्यू में से बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन माइनस कर दो, आए टेन इलेक्ट्रॉन। अब ये ten bond lone pair electrons इनको दे दो, इनको दे दो, इनके आठ आठ पूरे कर दो, ठीक है। एक से शुरू करो, दूसरे के कर देना, जैसे इसको दो, इसको दो, दस बचे हुए हैं, दे दो दो चार छः, दो चार छः, देखो क्या इसके आठ पूरे हो रहे, one two three four five six seven, और एक इसने बॉन्ड इसके पास बनाया तो इसके आठ ऐसे पूरे हुए, ऐसे शेयरिंग करेगा ना ये, सात इसके एक इसके आठ, दस में से हमने छः दे दिए इसको, बचे कितने चार, चार दे दो इसको, सही है, चार दे दो इसको, इधर बना देते हैं, चार दे दिए इसको। अब देखो इसके आठ पूरे हो रहे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और आठ, इसका आठ पूरे हो रहे। इसके देखो एक दो तीन चार पाँच और एक छः, इसके छः पूरे हो रहे हैं यार। इसका तो ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है, इसका ऑक्टेट नहीं कंप्लीट हो रहा। ध्यान से सुनो, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है one two three four five six seven eight, but इसका ऑक्टेट नहीं कंप्लीट हो रहा, वन टू थ्री फोर फाइव और एक इससे लेगा ये ऐसे सिक्स हुए तो यार। तो हम क्या करेंगे इसके लिए, हम यहाँ से ये दो इलेक्ट्रॉन उठाएंगे जो इस ऑक्सीजन के पास है, एक ही अपने पास रखेगा, एक इसको दे देगा। यहाँ से उठाएंगे, यहाँ ले जाएंगे, यहाँ से उठाकर यहाँ, और इनमें एक बॉन्ड बन जाएगा, इनमें एक बॉन्ड बन जाएगा। आपने देखा होगा ऑक्सीजन का ऐसे ही बनता है। क्यों बनता है ऐसे? इसलिए बनता है। अब देखो, अब दोनों के आठ आठ पूरे हो रहे हैं। अरे यार इसी का ये शेयर ही करना, इसने देना नहीं है उसको, समझो। इसने ये वाले दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर दिया एक उसके साथ, एक अपने पास ही रखा, दे थोड़ी दिया उसको। आप सोचोगे ऐसे कैसे दे दिया, देगा नहीं है, हम कर सकते हैं ऐसा, शेयर ही तो कर रहा है, यहाँ पड़ा पड़ा शेयर कर रहा था, अभी थोड़ा यहाँ शेयर कर लेगा, जगह ही तो हिलाई इसने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखो टू थ्री फोर फाइव सिक्स और टू इधर सेवन एट, अब इसके one two three four five six और सेवन एट, दोनों का ऑक्टेट कंप्लीट और दोनों के बीच में डबल बॉन्ड आया। समझ आया कैसे आया? हम सोचेंगे सिंगल बॉन्ड बना देंगे, बट नहीं, डबल बॉन्ड आएगा। जैसे एक और देखो यार, एक और देखो, नाइट्रोजन को देख लो, one two three four five six one two one. अच्छा ऐसे करना ही क्यों हमने, हमने ऐसे करना ही नहीं, हम फॉर्मूला से करेंगे। जैसे एक और देखो यार, नाइट्रोजन को देख लो, एन टू होता है तो एन और एन क्यू निकालो, एन के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, पाँच इंटू दो दस टोटल हुआ। बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन कितना हुआ, एक बॉन्ड बना दो, एक बॉन्ड बना दो, एक बॉन्ड से कितना आए, दो आए, टू इंटू वन, एक bond, number of bond one into two तो वन टू ही आए। लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स निकालो, टेन माइनस टू कितने आए, एट, दे दो इसको, एक का तो कंप्लीट कर दो ऑक्टेट, आठ में से एक का कंप्लीट करो, दूसरे का देखेंगे, तो दो दो इसको दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, बचे कितने, दो बचे, दो दे दो इसको, दो दे दो इसको, सही है जी, पक्का समझ रहे हो, चले ठीक है। अब देखो इसके तो आठ हो गए यार, इस बेचारे ने क्या बिगाड़ा, इस बेचारे ने कुछ भी नहीं बिगाड़ा, इसके तो बेचारे के एक दो तीन चार ही बने हैं यार, इसके तो चार ही बने हैं, ये क्या करेगा, ये रोएगा बैठ के कि मेरे इलेक्ट्रॉन्स ले गया, मेरे का ऑक्टेट कंप्लीट करो, बॉन्ड नहीं बनाएगा, ये बनाएगा, एन टू बनता है बॉन्ड यार। तो क्या करते हैं देखो, ये इलेक्ट्रॉन्स उठाकर यहाँ चले जाएंगे, एक इसका एक इसका, एक बॉन्ड बनेगा। अब देखो अब इसके कितने, एक दो, ये गया यहाँ से, एक दो three four five six seven eight, इसके आठ पूरे। अब इसके देखो one two three four five six, अभी भी इसके आठ पूरे नहीं हुए यार, ये अभी भी रो रहा है बच्चों की तरह कि मुझे तो दो इलेक्ट्रॉन और दो। तो ये वाला नाइट्रोजन कहेगा कि तू रो मत, तू मेरा छोटा भाई है यार, ले एक और यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन और ले ले यार, तू क्यों रो रहा है यार तू, मैं तेरे को दुखी नहीं देख सकता। तो इसने दो इलेक्ट्रॉन और उठा दिए। अब देखो इसके पास one two three four five six seven eight, इसका पूरा, इसका देखो one two three four five six seven eight, आठ इलेक्ट्रॉन्स दोनों के पास पूरे। तो हमने पढ़ा भी था नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड बनता है, समझे क्यों बनता है, दोबारा समझाऊं। अरे जब इसने दो इलेक्ट्रॉन दिए तो भी उसके दो पूरे नहीं हुए थे, छः हुए थे, तो उसने एक और इलेक्ट्रॉन उठाया, इसके साथ शेयर कर दिया। शेयर ही तो कर रहा है यार, दे थोड़ी रहा है। तुम ऐसा मत सोचना कि ये दे देगा उसको, शेयर करेगा, इसके ही हैं वो इलेक्ट्रॉन, दोनों के हैं, कहीं जाने नहीं वाले, वो भी ले रहा है वो भी ले रहा है, पड़े उसी के पास है, बट उसके साथ शेयर करवा रहा है, ठीक है। ऐसे ही Lewis Dot structure बनता है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
पक्का? चलें जी, ओके, चलो आगे चलते हैं। एक आधा क्वेश्चन आप खुद ट्राई करोगे, वीडियो को पॉज करें और मैं क्वेश्चन देता हूँ, इसको करने की कोशिश करें, उसके बाद देखना, देखें मत, खुद ब खुद करने की कोशिश करें। अगर नहीं करोगे तो नहीं समझ में आएगा। मैं बा तो ये क्वेश्चन खुद करिए ट्राई, एन एच थ्री खुद करिए इसको जल्दी जल्दी जल्दी, फिर हम अगला टॉपिक करेंगे। वन टू थ्री, पॉज कर कर करें, वन टू थ्री, हो गया, ठीक है। कैसे करोगे? एन बनाओगे, सेंट्रल एटम पता है सबसे कम नंबर में है, एच तीन बनाओगे और इनके बीच में एक एक बॉन्ड बना दोगे, ठीक है। क्यू निकालोगे, इसके पास कितना है, पाँच into one plus one into three, ये एक है ये तीन है, तो कितना पाँच प्लस तीन आठ। बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन निकाल लो, कितने हुए, एक दो तीन बॉन्ड, तो तीन इंटू दो छः बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन, ठीक। लोन पेयर इलेक्ट्रॉन निकालो, आठ माइनस छः कितने आए, दो। दो किसको दोगे, हाइड्रोजन को दे दो। ऐसे कैसे दे दोगे यार, हाइड्रोजन को तो दो ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, उसके दो कंप्लीट है, इसको दे दोगे, ठीक है। तो ये बन गया इसका ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन। इसको ऐसे भी शो कर देते हैं कि अकेले बेचारे लोनली डिप्रेस्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं जो अकेले पड़े, किसी से सोशल सिक्योरिटी, किसी से सोशल बातचीत नहीं करना चाहते, ठीक। क्लियर बना लोगे अब तो, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं ताकि आपको एक और टॉपिक समझ में आए। पहले क्वेश्चन लिखता हूँ मैं, तो फिर बात करेंगे। जैसे यार क्वेश्चन है मेरा, क्वेश्चन है एन एच फोर प्लस, इसका Lewis Dot structure बनाओ। कैसे बनाओगे? वैसे ही एन एच फोर प्लस ऐसे बनाओगे ना, चार बना लोगे, एक एक बॉन्ड दे दोगे और फिर इसका क्यू निकाल लोगे, कितना आएगा, पाँच इंटू वन प्लस चार इंटू वन, और पॉजिटिव चार्ज है उसको माइनस कर दोगे, पाँच प्लस चार नौ आया क्यू। बॉन्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकाल लो, कितने हुए, एक दो तीन चार, चार इंटू दो, number of bonds into total bonds, तो एट। तो लोन पेयर कितना आया, एट माइनस एट कितना आया, जीरो, नहीं कोई भी नहीं आएगा। स्ट्रक्चर ऐसा ही बनता बिल्कुल। प्रॉब्लम अब यहाँ पर ये आई कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये मैं किसको दूंगा, इस एच को, इसको, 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 किसको दूंगा मैं पॉजिटिव चार्ज। इसको समझने के लिए आप समझो, ऐसे थोड़ी हाँ बोलोगे कि सबको दे दो पॉजिटिव चार्ज, एच के ऊपर है तो एच चारों को दे दो, एक एच को दे दो, नहीं, ऐसा नहीं होता। इसको लिए पढ़ो Formal charge. Formal charge क्या होता है? Formal charge का एक फॉर्मूला है, याद रखो। ये क्या होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ये उसके बाद करें जिसके ऊपर मैं Formal charge निकाल रहा हूँ। जैसे मैं हाइड्रोजन का Formal charge निकालना चाहता हूँ तो हाइड्रोजन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना, वन, तो वो वाला वैलेंस इलेक्ट्रॉन रखूंगा, minus minus lone pair electrons इसके पास कितने हैं, अगर इसके पास कोई लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स है, minus bond paired electrons divided by two.
ठीक है, जैसे इसी के एग्जांपल लेता हूँ मैं, इसको नाम दे देता हूँ वन, इसको दे देता हूँ टू, इसको दे देता हूँ फोर, इसको दे देता हूँ फोर। तो मैं हाइड्रोजन वन के ऊपर फोर Formal charge निकाल रहा हूँ। तो देखो इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन, एक ही तो इलेक्ट्रॉन इसके पास, माइनस इसके पास लोन पेयर कोई भी नहीं है, इसके पास बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन दो, एक ही है, एक ही है, दो के साथ तो बॉन्ड बना रहा ना। आप बोलोगे इसका तो एक ही है, अरे बॉन्ड तो दो में बनेगा, तो दूसरा भी तो इसने शेयर किया था, तो अब इसी का हो गया वो। ठीक है, तो क्या हुआ, one one minus one zero, तो यानी कि इसके ऊपर कितना चार्ज आया, जीरो। ऐसे सारे सेम है, तो इसके ऊपर भी जीरो, इसके ऊपर भी जीरो, इसके ऊपर भी जीरो। तो प्लस वन चार्ज कहाँ आएगा, वो आएगा एन के ऊपर। देखो एन का निकालो Formal charge, Formal charge निकालो एन का, क्या होगा, इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाँच, इसका लोन पेयर कोई भी नहीं, इसका बॉन्ड पेयर कितना, एक दो तीन चार पाँच छः आठ, आठ बटे दो चार, पाँच माइनस चार एक, कितना आया वन। तो इस पूरे पे Formal charge कितना है, प्लस वन। इन सारे के Formal charge को ऐड कर दो, zero plus zero plus zero plus zero plus one, इसका टोटल Formal charge कितना आया वन। जितना टोटल Formal charge सबका मिलाकर आएगा वो यही वाला चार्ज होगा जो इसके ऊपर होगा, ये हमेशा इक्वल आएगा। जैसे इसका प्लस वन आ रहा है, देखो यहाँ पर भी प्लस वन है, और ये Formal charge कहाँ जाएगा, लिखा जाएगा इसके ऊपर, लिखा जाएगा इसके ऊपर। पक्का समझ में आया? जैसे एक और क्वेश्चन करते हैं, एक और क्वेश्चन करो और समझ में आएगा। एक और क्वेश्चन करते हैं भैया, ताकि आपका दिमाग साफ हो जाए, कोई डाउट ना रहे। क्वेश्चन करो एक खुद, N O two minus one खुद करो, मैं गिनता हूँ N O two minus one तक, थ्री टू वन जीरो और माइनस वन। ठीक है, हो गया। मैं करता हूँ एन बनाओ और ओ बनाओ, क्यू निकालो, इसके ऊपर पॉजिटिव कितना होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन प्लस, इसके पास कितने होते हैं छः इंटू दो, और माइनस चार्ज है तो प्लस हो जाएगा, माइनस का चार्ज है ना प्लस वन, तो उसको ऐड कर देंगे। पाँच प्लस ग्यारह, बारह प्लस पाँच सतारह, टोटल चार्ज हुआ अठारह। बॉन्ड पेड इलेक्ट्रॉन निकाल लो, एक दो तीन चार, दो इंटू दो कितना चार। लोन पेड इलेक्ट्रॉन निकाल लो, Q minus bond paired electron कितना आया अठारह माइनस चार कितना चौदह। लोन पेड इलेक्ट्रॉन कितने हुए चौदह। स्ट्रक्चर बना दो एन ओ ओ। ठीक है जी, तो बच्चे कितने लोन पेयर चौदह दे दो इसको, इसको पूरे करो, एक दो तीन चार पाँच छः, इसके आठ पूरे हुए, छः इसके करो, एक दो तीन चार पाँच छः, इसके भी आठ पूरे हुए, बचे कितने छः छः बारह, बचे दो, वो दो दे दो इसको। अब देखो इसका पूरा हो रहा है, दो चार छः आठ इसके, दो चार छः आठ इसके, बाद इसके एक दो तीन चार पाँच छः नहीं, बट एक यहाँ से उठाओ इसको दे दो, तो ऐसे कर दो, तो ये बॉन्ड पूरे, तो ये बना इसका स्ट्रक्चर। ओके, अब देखो Formal charge, ये माइनस का वन किसके ऊपर आएगा, इसका निकाल लो, इसका निकाल लो, ऑन ऑक्सीजन वन कितना हुआ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन छः माइनस लोन पेयर इसके पास कितने हैं, इसके पास लोन पेयर कितने हैं, एक दो तीन छः लोन पेयर हैं, और माइनस बॉन्ड पेयर कितने, दो बाय दो, तो वन।
वन हो गया। तो ये कितना हुआ, six minus seven minus one का चार्ज, इसके ऊपर आएगा माइनस वन का चार्ज। इसके ऊपर निकालो, इसके ऊपर आएगा छः माइनस चार माइनस चार बाय दो, तो दो, छः माइनस छः जीरो। इसके ऊपर निकालो, नाइट्रोजन के ऊपर Formal charge निकालो, कितना आएगा, पाँच माइनस लोन पेयर दो माइनस एक दो तीन छः बॉन्ड पेयर तीन, पाँच माइनस पाँच जीरो। तो माइनस वन का चार्ज किसके ऊपर आया, इसके ऊपर। टोटल करो, minus one plus zero plus zero, total कितना चार्ज आया, माइनस वन। और टोटल Formal charge कितना है, माइनस वन। ये जो Formal charge सबका अलग अलग आएगा ना, जब इसको ऐड करोगे तो ये ही टोटल चार्ज के बराबर आना चाहिए और आएगा। अगर नहीं आ रहा तो आप कुछ गड़बड़ कर रहे हो, उसको सुधारें, पक्का। ओके, अब आप क्या करोगे, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करोगे घर के लिए। S O three minus two, P O four minus three, ये दो क्वेश्चन आप खुद इसका Lewis Dot structure बनाओगे, इसका Formal charge बैलेंस करोगे और बताओगे Formal charge कहाँ पर आएगा। ठीक है, प्रैक्टिस करते रहें बेटा, तभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे। नोट्स बनाते रहें, बुक को पढ़ें, वीडियो देखने के बाद टॉपिक को समझें, तभी कुछ बनेगा। अगर नहीं समझोगे तो फेल हो जाओगे। तो प्लीज़ पढ़ते रहे। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक मज़े करिए, खुश रहिए। All the very best, bye bye.